हेलो प्यारे बच्चों नमस्कार मैं हूँ अनंत गोड और जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं ये चैप्टर नमबर एट है एट्थ क्लास का सिविक्स के अंदर लेसन का नाम है कनफरेंटिंग मार्जिनलाइजेशन हासे करन से निपटना इस चैप्टर को हमने इससे पहले वीडियो में हाफ रेड कर लिया था प्रोटेक्टिंग ड्राइटस ऑफ दलित्स एंड आधिवासी अब दलितो के या आधिवासीों के अधिकारों की रक्शा किस तरसे की जा सकती है तो अभी तक हमने वीडियो में यह देखा था कि जो दलित है या आदिवासी जो लोग हैं उनके साथ में बुरा विवार किया जाता था उनके साथ में बेदबाव किया जाता था या उनका शोशन किया जाता था एक case study के मादम से हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से दलित समुधाय के साथ में बेदवाव किया जाता था तो ये कहानी है, इंटरेस्टिंग कहानी है, ये जो कहानी है वो जकमालगूर नाम का विलेज है वहाँ पर एक अनुष्ठान का आयुजन किया जा रहा है, जहां पर 20 गाउं से पुजारी लोग आये हैं और ये पर्था परतेक 5 साल के बाद की जाती है, हर 5 साल के बाद में ये पर्था की जाती है इसके अंदर जो पुजारी होते हैं, उन सभी के पैर दलितों के द्वारा दोए जाते हैं और दलित उसी पानी से नाता भी है और कमाल की बाद तो ये है कि इस मंदिर में आज सक दलितों ने एंट्री भी नहीं की है कि जिम्मेदारी रतनम के परिवार को आती है और रतनम जो की एक 20 साल का युवा है और बीटे की बढ़ाई कर रहा है तो वह इस पर्था को मानने से मना कर देता है जब रतनम इस बात को मना करता है तो उसके परिवार के लोग और उची जाती के लोग जो powerful communities के लोग है वो इसका विरोध करते हैं और सभी कहते हैं कि अगर ये पर्था नहीं निवाए गई तो स्थाने देवी देवता नराज हो जाएंगे मगर रतनम ये कहता है कि जिस मंदिर में आज तक हमने एंट्री ही नहीं किया है तो वहाँ के देवता हमसे कैसे रुष्ट हो सकते हैं तो इस बात को लेकर काफी भहस होती है और लोग कहते हैं कि जो उची जाती के लोग कहते हैं भी कि इसकी जो शिक्षा है या एजूकेशन ने इसको बिगार दिया है और ये हमारे पूरे समाज के लिए हानिकार्ग है और रत्नम जो की एक पड़ा लिखाई हुआ है वो इस बात को मानने से इंकार कर देता है जब वह है इस बात को मानने से इंकार कर देता है तो उसके परिवार को और उसको गाउं से निकाल देते हैं और उसका बायकार्ट कर देते हैं फिर एक दिन ऐसा भी आता है कि हाई कम इसके लोग जो हते हैं, वो उसके घर को जलाबी देते हैं और रात को वो मुश्कलों से अपने जान बचा कर अपने माँ के साथ में भाग निकलता है और पुलिस में, पुलिस्टेशन में जाकर अपनी रिपोर्ट धायर करता है और रिपोर्ट जो एक कानून बनाये गया है या एक्ट बनाये गया है उसके तहित अपनी रिपोर्ट दर्ज करता है ये एक्ट है सेडुल काश्ट अड सेडुल ट्राइब्स प्रिवेंशन अंट्रो सिटिज एक्ट 1989 ठीक है अनुसूत जाती और जंच जाती के अत्याचारो को रोकने के लिए एकदिनियम 1989 में पारिद किया गया था उसके तैस्ट वह अपनी रिपोर्ट को धर्ज करता है फिर फिर भी जो उनकी कम्मुनेटिस के लोग है वो ये वो भी उनके विरुद जो रत्नम है उसके विरुद खड़े रहते हैं और फिर आगे बता रख है यहां पर जो राइटस जो एक्ट है उसके बारे में बताया गया है कि वह किस तैसे कार्य करता है यह किस तैसे जो लोगों के सामने या हमारे सुधन के सामने ऊबर कर आय था तो जैसे रत्नम जैसे लोग कोई कई और भी दलिच समूधाय के लोग थे, जिनके साथ में बेदवाव किया जा रहा था या हत्याचार किया जा रहा था वे सभी इकटे हो गये और उनोंने जो उचिजातीयों के द्वारा जो बेदवाव किया रहा उनका विरोध किया और यह बात एक आंदोलन के रूप में सामने आई और लोगों ने खूब इस बात का समर्थन भी किया और जब ऊची जातियों को भी पता चला कि भी उनके कहने से मना किया जा रहा है तो तो खुले हम काफी अत्याचार किये गए अब हमारे जो स्विधान ने भी इस बात के बारे में जानकार ली और एक लिश्ट त्यार की कि जो उची जातियों के दवारा या जो दलित लोगों के साथ में बिहेव किया जाता है उसके एक लिश्ट को भी जारी किया अब 1970 के बारे के बीच ही की बात करें तो उस समय आधिवासी लोग भी अपने जो जमीन से निकाल देने के कारण बाहर रहना पड़ रहा था या अपने जंगलों से निकालने के कारण वे भी मार्जलाइट ग्रूप में आगे थे तो उन्होंने भी अपनी मांग को आगे रखा था तो इसी एक्ट के तहत उनको भी संद्रक्षन परदान किया गया था इसके तहत कई ऐसे मामले सामने आए जो की काफी भियानक थे जिसको नैतिक रूप से एक निंदनिय कारिय के रूप में जाना गया था तो सबसे पहले इसके लें जो सूची देखे तो इसके अंदर एक ये बात बतारके भी कि किसी भी जो अनुसूची जाती है, जल जाती है, या सैड्लिल कास्ट है, या सैल्लियू जा सकता जो कि खाने योग है नहीं है पुराने समय में ऐसा होता था कि भी जो आदिवासी लोग है या जो दलित लोग है उनको ऐसा खाने खाने के लिए वियोश्किया जाता था कि जो कि खाने योग है बिल्कुल भी नहीं था और इसके अलवा ये भी बताया गया कि कहीं के ये ये भी परता आथे कि इन लोगों को जो दलित लोग थे या दिवाशी लोगों थे उनको बिना कपडे के गुमाया जाता था, तो ये भी एक क्राइम के रूप में देखा गया है और इसके साथ में केखेGod पर ये देखा जाता था कि इन डलित 로गों के जो चेहरे पर यह शरीर पर तरह तरह के टेंट लगा दिये जाते थे उनकी वह इसके तहत एक क्राइम के रुप में देखा गया है इसके अलावा जो जो लेबर हैं या जो जंगलों में रहते हैं उनकी जमीन पर भी कोई भी कंट्रोल नहीं बना सकता है या जोर जबरदस्ति उनके जमीन को अपने अंडर में शामिल नहीं कर सकता है और एक और ये बात इसमें बताएगे कि कोई भी दलित्म महिलाओं या ट्राइप्स की जो महिलाएं है जो सैडूल ट्राइप्स की जो महि लाए हैं उनके साथ में कोई भी किसी त्रह के जोर जबर्दस्ती नहीं कर सकता है या उनको वो कारे करने के लिए विवश नहीं कर सकता है जोकिन की इच्छा नहीं है फिर हम बात करें आधिवासी एंड डिमांड्स टिया आधिवासियों की जैसे कि हमने पिछले लेस्न में कि आधिवासियों को उनके स्थान से जोर जबर्दस्ती तरीके से निकाल दिया जाता है और ये एक्ट उनके लिए भी बेनिफिशियल माने जाता है और इसके तहत वे अपने अधिकारों को प्राप्त कर सकते हैं और इसमें ये भी बताया गया है कि जो लोग आधिवासियो पर या जंगलों पर कमचा नहीं कर सकता है फिर यहां पर एक सीके जानू सीके जानू नाम के जो आधिवाद से एक्टिविस्ट से कारे करता थे उन्होंने ये आरोप लगा है कि जो जितने भी गोवर्मेंट है या जितने भी जो स्टेट गोवर्मेंट के कई स्टेट गोवर लकडी कार सकते हैं या जो कुई भी फैक्ट्री है लगा जाती है paper फैक्टींस laser लगा जाती है तो वो यह इन लोगों को जंगलों से निकल देता है अगर और इसके अलावा यहां पर और भी बात बताई गयी है जिसके तहत इन्हों ने यह कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को इनके शेत्रों से निकाला गया है तो उनको मुआवजा भी दिया जाना चाहिए हो एक अलग जगह रहने के लिए की भी सुविधा प्रदान करने चाहिए और इन्होंने यह कहा है कि जब गौर्मेंट के पास एक बड़े जब एक गौर्मेंट के पास एक बड़े जो स्कीम्स को या पॉलिस को लाने के लिए पैसा होता है तो इन जो आदिवासी लोग है उनके रक्षा के लिए उनके पास पैसा क्यों नहीं है अब हम कंक्लूजन पर आते हैं कंक्लूजन में यह बताए गया है कि कोई भी सुविध में तो मुझे पूरी उमिद है कि आपको यहां तक समझ में आ गया है और यह हमारा complete भी हो गया है thank you for watching